Hello students, how are you? I hope you all are fine. Today we will start our first chapter of science, that is growing plants. आज अब बच्चो इस चैप्टर में पढ़ेंगे कि हम plants को कैसे grow कर सकते हैं, ओके? जो बच्चो plants grow होते हैं, वो with the help of seeds भी grow होते हैं, वो roots से भी grow होते हैं, वो steam से भी grow होते हैं, leaves and spores से भी grow होते हैं, ओके? तो हम अपने इस चैप्टर में पढ़ेंगे, plants कैसे हम grow कर सकते हैं, अगला जो बच्चो हमारा topic होगा, वो होगा agriculture, इसमें हम agriculture के बारे में भी पढ़ेंगे, agriculture क्या होता है, और किस type से हम agriculture कर सकते हैं, इन चीजों के बारे में भी हम इस चैप्टर में study करेंगे, तो बच्चो अपना chapter स्टार्ट करने से पहले, हम कुछ एक कोश्य ने छोटा सा, उसे हम solve करते हैं, that is, look at the picture of the fruit given blow, जो आपको कुछ pictures दिये हुए हैं, उन pictures को देख के आपको बताना है, कि right whether each of the fruits have no seeds, one seeds, few seeds or many seeds, किस fruit में कोई भी seed नहीं होता, one seed होता है, few seeds होते हैं और बहुत सारे seeds होते हैं, बच्चो आपका जो first fruit आपको show हो रहा है, that is banana, तो banana में कितने seeds होते हैं, बच्चो बताइए, yes, banana में seeds नहीं होते हैं, that means no seeds लिखेंगे इसमें हम, okay, ऐसा ही और भी fruits हैं, जिसको क्या करना है, आपको बताना है उन में कि number of seeds seeds कितने होते हैं, one होते हैं, no होते हैं, few होते हैं, many होते हैं, वो है apple, आपको बताना है कि apple में कितने seeds होते हैं, बताइए बचो, apple में few seeds होते हैं, okay, two year two से ज़्यादा number of seeds वाले जोंगे, जिसको हम क्या कर सकते हैं, counts कर सकते हैं, two, three, four, five, जिनको हम अपने fingers पे count कर सकते हैं उस फ्रूट्स में हम लिखेंगे फ्यू फ्यू सीट्स ओके अब हमारा जो नेक्स्ट फ्रूट है वह है वाटरमेलन वाटरमेलन आप लोगों ने खाया होगा यह आपको जो अभी हमारा समर टाइम है इसमें बहुत ज्यादा मिलता है तो आप बताइए कि उसमें नंबर आफ सीट्स होते हैं ओके तो ऐसे ही आपको क्या करना है अपने नोट्बूक में एक टेवल ड्रो करनी है बॉक्स ड्रो करने है और उनमें दो बॉक्स ड्रो करने है एक बॉक्स में आपको लिखना है नेम और फ्रूट और जो अनदर बॉक्स है उसमें आपको राइट डाउन कर बच्छों हमारा जो अग्ला टाॉपिक यहल अगैस से कैसे आप करते हैं थोड़ा से से में पहले वेज़ेटेबल से देखेंगे कि उनमें क्या होता है और उनके जो नियू प्लांट्स ग्रोड होते हैं वो भी उनके सीड्स की हल्प से ही ग्रोड होते हैं let us do an activity to understand the structure of seeds पहले हम क्या करते हैं एक activity करते हैं और उस activity से समझते हैं कि कैसे seeds का structure जो होता है वो कैसा होता है ओके इस activity को करने के लिए आप कुछ चाहिए होंगी जैसे इस study को activity को कर क्यों रहे हैं to remove the seeds coat and observe the structure inside a seed एक seed का जो उपर का पार्ट होता है उसे हम बोलते हैं seed coat उसको हम क्या करेंगे remove करेंगे and after removing we see the structure of seeds इसके लिए हमें क्या क्या material चाहिए वो normally materials आपको आपके houses में मिल जाएंगे आपको क्या चाहिए कुछ राजमा के केडिनी के बींज चाहिए ओके water चाहिए और प्लेट चाहिए यह तीनों चीज़ आपको राजमा वाटर एंड प्लेट आपके पास होना चाहिए हम इसको कैसे करेंगे हम क्या करेंगे पहले प्लेट लेंगे लेट में कुछ वॉटर डालेंगे एंड राजमा उसके अंदर ओके नेक्स्टी प्लेट जब उसको हम देखेंगे तो जुदू क्या होगा होगा उसका जो साइज है साइस वह इंक्री सो गया होगा कैसा अवगया होगा तो ओड़ां सा इंक्रीज हो गया होगह क्यों क्यूकि इसने क्या करा है जो सीट है उसने water absorb कर रहे है ऑके डुचि the absorption of water उसका साइज क्या होगा इंक्रीज हो जाएगा अब हम क्या करेंगे अब हम उसके ऊपर जो सीट कोट है उसका जो कवर है आप मोस्ट जो लेयर है उसे हम रिमूब करेंगे हम क्या कर सकते हैं डेख सकते हैं structure of see each कैसा होता है कि हम इसको स्टडी करते हैं इसीट कोट प्रोटेक्ट शी'M मोन य कि जो सीट कोट होता है वो क्या करता है बच्छो वो जो सीट होता है उसके अंदर जो बेबी प्लांट होता है उसको वो जबन करता है। इस ऐण उपनेंग इंदा सीड न कोड आपके डाइगराम ने आपको दिखर होगा आपने नोट भुक में आप इसको भी ड्रो करके इसकी प्राक्टिस कर सकते हैं इसके हम किस पार्ट को क्या बोलते हैं वो आपको लर्न करना है ओके understood हम चलते हैं अपने next topic पे our next topic is germination of seeds seeds का germination कैसे होता है germination of seeds बच्चों किसे बोलते हैं a seeds need significant amount of water light warmth and air to the grow into a new plant यह जो पूरा process होता है seeds से एक new plant बनने में that process is known as germination okay आपके सामने definition लिखी विए आप इसको note-down कर सकते हैं okay the process in which the new plant grow from seeds is called germination पहला क्या होता है a seed sown in soil get warmth air light and water सबसे पहला हम क्या करते हैं बच्चों seeds को soil में उसे हम sown करते हैं बोते हैं then second topic आता है the seeds coat break and a baby plant come out जब क्या होता है वो कुछ time two three four five days का time उसे लगता है उसमें से seed में से छोटा सा baby plant बाहर निकल कर आता है it grow small roots और उसमें छोटे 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 रूट्स भी नेचे निकलते हैं the root grow further and small suit development उसके बाद जो थर्ड टॉपिक है उसमें आप देखेंगे उसका जो शूट सिस्टम होता है सूट सिस्टम क्या होता है plant के ऊपर वाले पार्ट जो यह होता है plant है plant का जो ऊपर वाला पार्ट होता है यह पूरा that is known as सूट सिस्टम और जो नीचे वाला पार्ट होता है that is known as root system आप देखेंगे थर्ड स्टाप में उसका जो सूट सिस्टम के कुछ सूट पार्ट होते हैं वह आने स्टार्ट हो जाते हैं फूर्ट वाले में देखेंगे as the roots and the सूट grow in a size उनमें leaves आने स्टार्ट हो जाएंगे और उनके जो root वाले पार्ट होंगे जैसे के में देखा root वाले पार्ट भी काफी ज्यादा फैलने लग जाएंगे तो बच्चो यह हमने सिखाज germination of seeds अगला जो बच्चों हमारा topic होगा वह होगा dispersal of seeds उसे हम अपने next वीडियो में conduct करेंगे आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें comment करके बताए और इस वीडियो को like and subscribe जरूब करें thank you for watching this video